नमस्कार, राम राम प्यारे किसान भाइयों, यूट्यूब चैनल kisaanpathshala में सभी किसान भाइयों का स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम कृषि विज्ञान केंद्र के डॉक्टर साहब हैं, उनसे बातचीत करेंगे। अपने एक फसल देख पा रहे हैं, सरसों की फसल है, उसके अंदर उन्होंने किस प्रकार पैकेज और प्रैक्टिस काम में लिए और वैरायटी चार पांच सरसों की वैरायटी के बारे में बात करेंगे। बरानी क्षेत्र के किसान हैं हमारे, जो असिंचित एरिया है वहाँ पर जो नई वैरायटी लॉन्च हुई है उसको अपना करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। साथ में कुछ 2023 के अंदर नई वैरायटी रिलीज हुई है, उनके करेक्टर के बारे में डॉक्टर साहब बताएंगे। तो कृषि विज्ञान केंद्र से किसान भाइयों आप जुड़िए। जब कृषि विज्ञान केंद्र से आप जुड़ते हो तो आपको यहाँ पर बीज उपलब्ध कराया जाता है, प्रमाणित बीज, फाउंडेशन सीड और डॉक्टरों की यहाँ की जो टेक्नोलॉजी है उसको यदि किसान अपनाता है तो उत्पादन के नए आयाम स्थापित कर सकता है। हमारे किसान भाइयों के पास भी बहुत लंबे एक्सपीरियंस होते हैं और कुछ हमारे कृषि विज्ञान केंद्र है, उनकी पीओपी है, उनकी गाइडलाइन को यदि किसान फॉलो करता है तो निश्चित रूप से उत्पादन में बढ़ोतरी होती है। तो ये सरसों की कुछ वैरायटियां हैं चार पांच, उनके बारे में हमारे साथ इस केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक जुड़े हुए हैं, उनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
शुभ नाम बताइए सर अपना।
डॉक्टर उमेश कुमार, विषय विशेषज्ञ, पौध संरक्षण कृषि विज्ञान केंद्र संगरिया से हूँ।
जी जी।
ये सरसों की किस्म जो आप देख रहे हैं ये आर एच चौदह सौ चौबीस है। जो कि
डॉक्टर साहब इस किस्म के बारे में बातचीत करेंगे, पहले थोड़ा सा अपना मोबाइल नंबर बता दें, क्योंकि किसान जो है कृषि विज्ञान केंद्र से या आपसे तकनीकी के बारे में जो संपर्क करते हैं तो उनको सुविधा रहे।
मेरा मोबाइल नंबर है चौरानवे एक सौ पैंतालीस पैंतीस सात सौ सत्रह।
जी जी। इस वैरायटी के बारे में बताइए डॉक्टर साहब, ये वैरायटी कौन सी है?
इस पर ये किस्म है आर एच चौदह सौ चौबीस, जो कि हर, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार द्वारा 2023 में अनुमोदित की गई है।
जी जी।
ये किस्म विशेष तौर से बारानी क्षेत्र के लिए सबसे उपयुक्त किस्म है और इसको बारानी व सिंचित दोनों क्षेत्रों में ही लगाया जा सकता है।
जी जी।
इस किसान किस्म की खासियत है कि इसकी औसत उपज साढ़े दस क्विंटल से ग्यारह क्विंटल प्रति एकड़ है और ये एक सौ सैंतीस से 140 दिन में पककर तैयार होती है।
जी जी। हम्म।
और इस किस्म में जो तेल की मात्रा है वो 40.5 प्रतिशत तक पाई जाती है। इससे अधिक भी होती है, जैसे मान लो सल्फर वगैरह हम ज़्यादा डालेंगे तो तेल की मात्रा बढ़ती है। और इस किस्म में एक फली में लगभग 18 से 20 दाने हैं और फली का आकार भी मोटा है, साथ में दाने का आकार भी मोटा है। और एक टहनी पर लगभग 40 से 45 फलियां हैं जो कि
ये जो अपने डॉक्टर साहब देख पा रहे हैं, ये एक ही पौधा है और इसमें टिल्लर देखो कितने ज़्यादा निकले हुए हैं।
हाँ इसमें देखिए आप लगभग सात से आठ टिलर निकलते हैं, जो कि बहुत ही उपज के हिसाब से अच्छी किस्म है।
जी जी।
और दूसरी सबसे बढ़िया बात मैं किसान साहब भाइयों को ये बताना चाहूँगा कि हमें जो गलतियां करते हैं उनमें सुधार कैसे करें। सबसे पहला तो हम बिजाई करते समय ध्यान रखने वाली बात है कि लाइन से लाइन की दूरी आप डेढ़ फुट रखेंगे तो आपके खेत में तना गलन रोग का प्रकोप नहीं होगा, साथ में आपके खेत में हवा का क्रॉसिंग ज़्यादा होगा और साथ में फलियां ज़्यादा बनेंगी। तो
डॉक्टर साहब, अपने इस फ़ील्ड की यदि अपने बात करें तो आपने सीड रेट है वो कितना रखा है एक बीघे में?
इस खेत में हमने 300 ग्राम प्रति बीघा के हिसाब से रखा है। इससे ज़्यादा बीज हम कभी भी प्रयोग में नहीं लेते हैं।
जी जी जी।
तो ये किस्म सबसे उपयुक्त किस्म है। किसान भाइयों को अगले साल हम इसका बीज भी उपलब्ध करवाएंगे।
आपके केंद्र से यदि किसान भाई बीज लेना चाहो तो लेना चाहते हैं तो यहाँ से मिल जाएगा।
हाँ, यहाँ से मिल जाएगा अगले साल।
जी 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 जी।
तो ये किस्म भी बहुत ही उपयुक्त किस्म है और नई किस्म है। और मेरा एक सलाह और है किसान भाइयों को कि किसान एक बार बीज ले जाके उसको अपने घर पर सुरक्षित रखे और तीन साल तक उसको मल्टीप्लाई करके अपने खेत के लिए बार बार बीज बाजार से न खरीदे, क्योंकि आज के दिन हमें खर्चा बचाने की बहुत ही आवश्यकता है और इस खर्चे में अगर हम बीज को अच्छी तरह से तैयार करके घर पर भी रख लेते हैं तो वो भी आगे काम आ जाता है।
जी जी। सरसों की इस वैरायटी के बारे में थोड़ा सा बताएं डॉक्टर साहब।
ये किस्म rh661 है, जो कि उत्तर भारत के लिए जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के लिए बारानी क्षेत्र के लिए सबसे उपयुक्त किस्म है। और इस किस्म में की पकाव अवधि 136 से 143 दिन है और ये किस्म विशेष तौर से मोटे दाने की और मोटी फलियों वाली किस्म है। इसमें एक फली में लगभग 20 से 21 दाने हैं और इसमें जो एक बल टहनी पर लगभग 30 से 40 फलियां पाई जाती हैं और लगभग ये देखा जाए तो ब्रांच इसमें इसमें लगभग ये मान के चलो कि 12-13 ब्रांच निकलती है।
जी जी।
साथ में इसमें जो तेल की मात्रा है वो चालीस दशमलव चार प्रतिशत औसत पाई जाती है और विशेष तौर से बारानी क्षेत्रों में। और इस किस्म में को हमने लगभग दो फुट की बिजाई पर किया है, दो फुट की बिजाई पर, जिसके कारण से इसमें ब्रांचिंग सबसे ज़्यादा हुई है और साथ में तनागलन।
डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे बरानी क्षेत्रों के लिए, क्या सिंचित क्षेत्रों के किसान भी इसको लगा सकते हैं?
हाँ, ये सिंचित क्षेत्रों में भी लगाई जा सकती है, लेकिन विशेष तौर से बारानी क्षेत्रों में जहाँ एक एक दो बारिश पर सरसों होती है उसमें भी लगाया जा सकता है। तो दोनों क्षेत्रों के लिए है।
इसको लगाना उचित है।
और जैसा कि दूरी बताई आपने दो फीट रखी क्या इसमें?
हाँ इसकी पौधे लाइन से लाइन की दूरी दो फुट रखी गई है और पौधे से पौधे की दूरी लगभग आप ये मान के चलो कि 20 सेंटीमीटर से एक फुट के बीच में रख सकता है किसान।
तना गलन के बारे में बताएं भी, इस फील्ड में आपके कहीं तना गलन दिखाई दे रहा है या ये दूरी सही रखने से?
इस इसमें दूरी सही रखने से तना गलन रोग हमें बिल्कुल भी नहीं देखा है और केवल इसमें एक स्प्रे हमें आपका एजेस्ट्रोबिन और डाइफेनोकोनाजोल का एक ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से किया था, जिससे सफ़ेद रोली, तनागलन और अल्टरनेरिया ब्लाइट रोग तीनों ही रोग इसमें नोट नहीं किए गए हैं।
किसान जब बीज की मात्रा ज़्यादा डाल देता है और प्लांट पॉपुलेशन बढ़ते हैं तो व्हाइट रस्ट और तना गलन दोनों बढ़ते हैं।
उस वजह से तना दोनों ही बढ़ते हैं और नहीं हमने इसमें काले चेपे के लिए भी कोई स्प्रे किया है।
जी जी जी। जी जी। अब तो पकाव पर है डॉक्टर साहब सरसों और कंडीशन भी बहुत अच्छी है।
हाँ,
बाग के अंदर इंटरक्रॉपिंग के रूप में इन्होंने लिया,
इसकी औसत उपज भी हमें साढ़े दस से साढ़े ग्यारह क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से बताई गई है। तो ये किस्म सबसे अच्छी है क्षेत्र के हिसाब से और साथ में बीज की मात्रा भी इसमें आप ढाई सौ ग्राम से के लगभग लेंगे दो फुट के पाड़े पर तो भी सफिशिएंट है।
इसका भी बीज यहाँ से अवेलेबल हो जाएगा।
हाँ, इसका भी बीज कृषि विज्ञान केंद्र के खुद के फार्म पर तैयार किया हुआ बीज किसानों को उपलब्ध करवाया जाएगा।
जी ये कौन सी वैरायटी है सर?
ये किस्म आर एच सात सौ पच्चीस है, जो कि चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय द्वारा 2018 में अनुमोदित की गई थी।
जी जी।
ये किस्म भी बारानी व सिंचित दोनों क्षेत्रों के लिए उपयुक्त किस्म है। इसमें फली लंबी व मोटी है तथा दाने का आकार भी मोटा है। एक ब्रांच पर लगभग 40 से 42 फलियां इस पर नोट की गई हैं और लगभग एक पौधे पर इसमें 25 से लेके 45 तक ब्रांचें पाई गई हैं। तो ये और इसकी जो बुआई है हमने वो डेढ़ फुट की लाइन से लाइन की दूरी रखी गई है 18 इंच, जो कि तनागलन रोग के रोकने के लिए सबसे उपयुक्त लाइनिंग।
बीज दर की बात करें तो सर सीड रेट आपने इसमें कितना इस्तेमाल किया?
इसमें भी 300 ग्राम बीज ही यूज किया है प्रति बीघा के हिसाब से। तो और साथ में इसमें तेल की मात्रा चालीस दशमलव चार प्रतिशत पाई जाती है, तो कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा जैसे सल्फर वगैरह यूज करेगा किसान तो और ज़्यादा बढ़ेगी।
सिंचाई की बात करें डॉक्टर साहब, कितनी सिंचाइयाँ हुई है इसमें?
इसमें दो सिंचाई दी है हमने, एक शुरुआत में पैंतालीस पचास दिन पर और दूसरी जब इसके फूल जड़ के फलियां बनने लग चालू हो जाती है पचास प्रतिशत उस समय दी जाती है।
कई बार हमने फील्ड में देखा किसान भाई है जो बीज दर ज़्यादा डालते हैं उससे टिल्लर कम निकलते हैं, फुटान कम होता है, इसलिए बीज है वो सही रखेगा।
हाँ, बीज दर का बहुत ही ध्यान रखना चाहिए किसान भाइयों का, क्योंकि किसान भाइयों में ये आदत होती है कि एक बार बिजाई कर दी उसके बाद में कोई भी एक भी पौधा पट निकालना नहीं चाहता और उस वजह से सबसे मेन समस्या सरसों के केस में जो तनागलन की आती है वो सबसे बड़ा कारण है बीज दर ज़्यादा होना।
जी जी।
और लाइन से लाइन की दूरी आप डेढ़ फुट रखेंगे तो उससे पौधे में के अंदर से हवा क्रॉस होगी और हवा क्रॉस होगी तो इसमें तनागलन रोग नहीं आएगा।
अब की बार जैसे डॉक्टर साहब मौसम की विपरीत परिस्थितियों के कारण लगभग 35-40 दिन तक फसलों को है जो सूर्य का प्रकाश नहीं मिला, उससे उत्पादन प्रभावित होगा क्या थोड़ा?
हाँ, प्रकाश नहीं मिला था, उससे तो इतना नहीं होगा क्योंकि बाहर उसके बाद का मौसम सरसों के लिए बहुत ही बढ़िया रहा है। साथ में अब पकाव की अवस्था में है, अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो भी मौसम इस सरसों के लिए केस में सबसे बढ़िया रहेगा।
जी सर। वैरायटी के बारे में बताएं डॉक्टर साहब।
ये किस्म है आर एच उन्नीस सौ पिचहत्तर है, जो कि हरि चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार द्वारा 2023 में अनुमोदित की गई है।
जी जी।
ये इस किस्म का खासियत है कि ये सिंचित क्षेत्र के लिए विश्वविद्यालय द्वारा ईजाद की गई है और इस किस्म में 136 से 142 दिन पकने की अवधि है। साथ में तेल की मात्रा 40 प्रतिशत है और औसत उपज इसका साढ़े दस से साढ़े ग्यारह क्विंटल प्रति एकड़ है। और इस किस्म में फलियों का दाना मोटा है, सरसों का दाना और फलियां मोटी हैं। साथ में एक टहनी पर लगभग 40 से 45 टहनी वो फलियां हैं।
फलियां हैं।
साथ में एक पर 10 से 12 ब्रांच हैं पौधे पर।
जी जी। टिलरिंग बहुत अच्छी करती है।
टिलरिंग बहुत अच्छी है और सबसे मैंने जो आर एस सात सौ उनचास थी उसके बाद में पहली ये किस्म है जो कि सिंचित क्षेत्र के लिए विश्वविद्यालय द्वारा नोटिफाई की गई है। तो ये किस्म भी बहुत ही किसानों के लिए फ़ायदेमंद है और इसका भी बीज हम कुछ मात्रा में किसानों को अगले साल उपलब्ध करवाएंगे।
इसकी बीज दर की बात करें तो डॉक्टर साहब एरिया के अनुसार कितना लगभग बीघे में आपने यूज़ किया है?
इसमें हमें 200 ग्राम बीज लाए थे जो कि लगभग एक सवा बीघा में हमने बीजा है।
हम्म। जी जी जी। लाइन से लाइन की दूरी इसमें कितनी रखी है सर?
इसमें भी लाइन से लाइन की दूरी हमने डेढ़ फुट रखी है, अठारह इंच। और इसमें जो सबसे मेन है टिलर सबसे अच्छे हैं।
जी जी।
तो ये किस्म भी वैसे बहुत ही अच्छी है।
और इसका भी बीज किसान भाई जो लेके जाए, मेरी यही सलाह है कि स्टोर करे, आगे के लिए उसको काम में ले।
पहले आपको ही बीज सीमित मिला है तो आगे किसानों को आप बीज बनाने के लिए थोड़ा बीज उपलब्ध ज़रूर करवाएँगे।
हाँ हाँ थोड़ा ही बीज उपलब्ध करवा पाएंगे तो ये अगले साल हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि उसका एरिया बढ़े।
जी जी जी। फर्टिलाइजर की बात करें तो डॉक्टर साहब कितना यूज़ है?
इस किस्म में हमने जो सामान्य हमारी रिकमेंडेशन है, जैसे साढ़े बासठ किलो सुपर और उसी हिसाब से हम यूरिया वगैरह का यूज़ किया है।
हम्म। या फिर डीएपी किसान जो साढ़े बाईस किलोग्राम।
जो हमारी साढ़े बाईस किलोग्राम जो डीएपी यूज़ करता है वो भी यूज़ कर सकता है। तो दोनों में से कोई सा भी फर्टिलाइज़र लेके इसकी बुआई की गई है और साथ में ऊपर से आधा बैग यूरिया का दिया गया है।
पहले वाली वैरायटी में अपनी एक बात चल रही थी जीवामृत घन अमृत की, उसमें आपने किस प्रकार यूज़ किया?
हम्म। वो हमारा जो फ़ील्ड है वो है प्राकृतिक खेती पर आधारित फ़ील्ड और हम उसमें दो साल से कोई भी फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं कर रहे हैं और कोई भी रासायनिक उर्वरक यूज़ नहीं किया गया है, न ही उसमें कोई पेस्टिसाइड डाला गया है।
कोई रासायनिक खाद नहीं डालते। जी जी जी।
तो इस उसमें केवल हम दो बार घन जीवामृत डाला है, एक क्विंटल प्रति एकड़ बीघा के हिसाब से, और दो बार में दो क्विंटल, और साथ में उसमें दो बार जीवामृत का स्प्रे किया है और कोई भी रासायनिक दवा का भी यूज़ नहीं किया गया है
तो एक जो आपका फ़ील्ड था जिसमें रसायन डीएपी यूरिया डाली थी, एक जीवामृत घनामृत डाला था, कितना डिफरेंस आ रहा है?
उसमें। हमने बराबर ही उसके रासायनिक वाला भी लगाया है, लेकिन हमें कोई डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा।
हम्म।
उपज का हम जब आकलन करेंगे तो किसान भाइयों को उसकी भी जानकारी हम देंगे कि वो जिससे एक ये भी है कि फालतू का फर्टिलाइज़र यूज़ करना भी ज़मीन को ख़राब करने वाली बात है, लागत भी बढ़ती है।
जी सर। साथ में किसान की लागत है जो बढ़ जाती है। मिट्टी जांच के अनुसार यदि डालता है किसान तो अच्छे परिणाम मिलते हैं।
हाँ, सबसे अच्छे परिणाम मिलेंगे।
जी जी।